Hello everyone and welcome back. आज की इस Video में मैं आपके लिए एक और होम रेमेडी लेकर आई हूँ। बच्चों में जो सर्दी खांसी होती है, छाती में उनके कफ जम जाता है, रनी नोज़ उनका एक दिन में ठीक हो जाएगा इस रेमेडी के साथ। और ये बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड रेमेडी है। मैं हमेशा मेरे बच्चों को जब भी सर्दी खांसी होती है तो इन्हें यूज़ करती हूँ। मेरी मम्मा ने मेरे ऊपर यूज़ किया है और आ, मेरे दादी या नानी ने भी उनके बच्चों के ऊपर यूज़ किया है। तो ये दादी नानी का नुस्खा है, बिल्कुल ट्राइड एंड टेस्टेड रेमेडी है और बिल्कुल भी सेफ़ है बच्चों के लिए। स्पेशली जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनके साथ क्या प्रॉब्लम होती है, जब उन्हें सर्दी खांसी होती है तब हम उन्हें कुछ पिला भी नहीं सकते, कुछ खिला भी नहीं सकते, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा काम करेगी। अगर आपके बच्चे बड़े हैं, दो चार साल के भी है, तो भी ये बिल्कुल इफ़ेक्टिवली उनके ऊपर भी काम करेगी। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो एक्चुअली हम अजवाइन की पोटली बनाने वाले हैं आज के इस Video में। तो इस Video में मैं आगे आपको बताऊंगी कि अजवाइन की पोटली किस तरह से बनाई जाती है, लेकिन इसके फ़ायदे क्या है वो मैं आपको बता दूं। तो बच्चों में जो नोज़ ब्लॉक हो जाता है अजवाइन की स्मेल से, वो नोज़ उनका क्लियर हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। चेस्ट में उनके जो कंजक्शन हो जाती है कफ की वजह से, वो भी सारा बच्चों की पॉटी के रास्ते सारा म्यूकस निकल जाएगा और उनकी सर्दी खांसी एक दिन में ठीक हो जाएगी। अजवाइन जो है वो गर्म होता है और इसके अंदर बहुत ही एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है जो, तो ये बच्चों में सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही असरदार नुस्खा है। आइए देखते हैं कि इसे बनाना कैसे है।
तो इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। सबसे पहले हमने गैस ऑन किया है और गैस के ऊपर हमने तवा रखा है। तवा हमारा गर्म हो रहा है और हम यहाँ पे अजवाइन को गर्म तवे के ऊपर डालेंगे। तो अजवाइन को हमने ले लिया है, एक चम्मच भर के हमने अजवाइन लिया है और तवे के ऊपर हम डाल रहे हैं। क्योंकि हम यहाँ पे दो टाइप की अजवाइन की पोटली बना रहे हैं तो हम दूसरी भी एक और चम्मच भर के हम यहाँ पे डाल देंगे। अभी हम अजवाइन को अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे, सेकेंगे अजवाइन को। तो अजवाइन के अंदर से ये जो स्मेल आ रही है, अगर आपका बच्चा इस टाइम पे किचन में है तो इसकी स्मेल की मदद से भी बच्चों की जो नोज़ ब्लॉक हो जाती है वो ठीक हो जाएगी। रनी नोज़ की प्रॉब्लम उसकी सारी ठीक हो जाएगी इसकी स्मेल से ही। तो अजवाइन को हमने यहाँ पे अच्छी तरह से रोस्ट करना है, सेकना है, चलाते रहना है ताकि सारी अजवाइन को अच्छी तरह से हम सेक सकें। तो ऑलमोस्ट मैंने धीमी आंच पे एक मिनट तक अजवाइन को सेका है यहाँ पर। तो अजवाइन जब अच्छे से सिक जाए, इसका थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा, थोड़ा ब्राउनिश हो जाएगा, तो इस टाइम पे हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और तवे को नीचे उतार लेंगे। मैंने यहाँ पे मलमल का कपड़ा लिया है क्योंकि मलमल का कपड़ा जो होता है वो स्मेल को अच्छी तरह से बाहर आएगी, अजवाइन की जो स्मेल होगी वो अच्छी तरह से इस कपड़े में बाहर आती है। तो इस कपड़े के ऊपर हम अजवाइन को निकाल लेंगे। आप कोई भी अपनी पुरानी दुपट्टा वगैरह भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने दो पोटली बनाई है यहाँ पे। तो हमारी जो पहली पोटली है इसको हम क्या करेंगे, इसको हमने चारों तरफ से पकड़ लेना है।
तो अच्छे से हमने चारों तरफ से इसे पकड़ लिया है और इस जगह पे हम धागा भी बांध सकते हैं, आप चाहे तो धागा बांध लीजिए या फिर मैंने यहाँ पे रबर बैंड यूज़ किया है। तो ये नॉर्मल रबर बैंड जो बच्चों के बालों में हम लगाते हैं वही है। तो इसको हम अच्छी तरह से पैक कर देंगे पोटली को ताकि अजवाइन बाहर ना आ जाए। तो कुछ मोटा सा आप रबर यूज़ करिएगा, मैंने जो रबर यहाँ पे यूज़ किया है तो मेरी पोटली यहाँ पे खुल गई थी, रबर टूट गया था, तो ऐसा आप ना करें, आपको अच्छी क्वालिटी का यूज़ करें रबर। तो ये हमारी पहली पोटली रेडी हो गई। यहाँ पे मैं दूसरी पोटली बना रही हूँ। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, वो मैं आपको बाद में बताऊँगी, लेकिन कुछ इस तरह से हम इसे पैक कर लेंगे। और जो यहाँ वाला, जो ये वाला जो पार्ट है, इस जगह पे हम अच्छे से सिलाई कर लेंगे और इसकी भी एक स्क्वायर या रेक्टेंगल टाइप पोटली बन जाएगी।
तो आइए देखते हैं कि अब हमें इसे यूज़ कैसे करना है। तो जो दूसरी वाली हमने पोटली बनाई है, इसको हमने अच्छी तरह से सी लिया है। इसके बाद इसके बीच से हम एक धागा परो देंगे और इसको बच्चों के गले के अंदर हमें बांधना है। बच्चों के गले के अंदर बांधने से क्या फ़ायदा होता है कि ये जो पोटली है, अजवाइन जो है, वो एकदम बच्चों की चेस्ट के ऊपर आती है। तो इसकी वजह से बच्चों की चेस्ट में जो म्यूकस जमा हुआ होता है वो क्लियर हो जाता है और इसकी स्मेल से बच्चों का जो नोज़ ब्लॉक होता है वो भी ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आप बच्चों के गले में कोई भी इस तरह का धागा बांधना प्रीफर नहीं करते तो भी कोई बात नहीं, आप दूसरी वाली जो पोटली बनाई है हमने वो यूज़ कर सकते हो, वो भी बिल्कुल इफ़ेक्टिव है इसी की तरह। तो इसे आप कैसे यूज़ कर सकते हो, ये जो दूसरी पोटली है इसको जब आपका बच्चा सो जाए इसके बाद आप बच्चों की चेस्ट के ऊपर सिकाई कर सकते हो। जिस तरह से हम हॉट वाटर बॉटल को सिकाई करते हैं इसी तरह से हम ये पोटली ले लेंगे। जब ये थोड़ी वार्म हो उस टाइम ये ज़्यादा इफेक्टिवली काम करेगी। तो पोटली बना के, बनाने के तुरंत बाद आप बच्चों की चेस्ट के ऊपर इस पोटली की मदद से सिकाई करें और बच्चा जब सो जाए उसके बाद इस पोटली को बच्चों के आसपास छोड़ दे, बच्चों का नोज़ जहाँ पे हो इसके आसपास छोड़ दे। तो इससे क्या होगा, ये इसकी स्मेल की वजह से बच्चों का जो सारा सर्दी जुकाम होता है, खांसी में भी बहुत ही इफेक्टिवली काम करता है। तो सारी बच्चों की सर्दी खांसी कफ ठीक हो जाएगा एक दिन में। तो गले में बांधने से ये ज़्यादा इफेक्टिव काम करेगा, लेकिन अगर आप गले में नहीं बांधना चाहते तो आप दूसरा तरीका भी बिल्कुल भी यूज़ कर सकते हो। गले में अगर आप बांध रहे हो तो मैं आपको कहूँगी कि आप थोड़ा लंबा धागा बांधें, ताकि लंबा धागा बांधने से क्या होता है, आपको जब भी निकालना हो, बच्चा जब नहाने जाता है उससे उसके पहले आप उसे निकाल दीजिएगा। या फिर कई बार हमें होता है कि हम बच्चे को लेकर बाहर जाते हैं, इस टाइम पे हमें बच्चों के गले में ऐसा कुछ बांधना अच्छा नहीं लगता, तो उस टाइम भी आप बच्चों के गले से आप उसको निकाल दीजिए। तो अगर आपके बच्चे को भी सर्दी खांसी हुई है तो आप इस पोटली ज़रूर बना के यूज़ करिएगा और यूज़ करने के बाद आपके क्या रिव्यूज़ है आप मुझे नीचे आपके कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। So this is all for today. अगर ये Video आपके लिए यूज़फुल था तो इस Video को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस Video को दूसरे पेरेंट्स के साथ शेयर करके आप उनकी भी हेल्प कर सकते हो।
इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए, बच्चों से रिलेटेड और भी बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कर ले। Thank you for watching the video and bye bye.